नमस्ते, ओम शांति आप सबको। आज आपका एक सौ दिन का ईश्वरीय वरदान। इस वरदान में जाने से पहले हम इस लिंक पर जाएँगे जहाँ पर आप जाकर के योगासन सीख सकते हैं, डाइट और सोने की कला, और के साथ भी शेयर करिएगा इस चीज़ को। तो आगे बढ़ते हैं। आज के ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा हमें सहन शक्ति कि कोई कुछ कह रहा हो, चिल्ला रहा हो आपके ऊपर, क्रोध कर रहा हो, आग बबूला हो गया हो, लेकिन फिर भी आप कैसे शांत रहें। अनुभव तो मेरे भी हुए हैं, कल भी हुआ अनुभव, काफ़ी दिनों से अनुभव होते आ रहे हैं, काफ़ी सालों से अनुभव होते आ रहे हैं। तो उसमें अपने आप को शांत रखना, अपने आप को बिल्कुल दृढ़ता से शक्तिशाली बनाए रखना, वो कैसे कर सकते हैं परमात्मा उसके थोड़ी सी आज हमें झलक देते हैं। देखें बाबा कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं सहन शक्ति की विशेषता द्वारा दूसरे के संस्कारों को परिवर्तन करने वाले, कोई चिल्ला रहा है आपके ऊपर, लेकिन अगर आप भी चिल्लाते हैं इसके ऊपर क्या होगा? तो करने वाले दृढ़ संकल्पधारी भवा, दृढ़ संकल्पधारी। तो ये चेंज करना कोई परमात्मा अगर चेंज नहीं कर देंगे आपको कि आप, आप आज से आप गुस्सा करना बंद हो गया आपका। परमात्मा कहते हैं कि आपको खुद सोच करके, खुद समझ करके, खुद रियलाइज करके आपको अपने आप को चेंज करना है। फायदा किसका है, क्या फायदा है, वो देखते हैं। बाबा कहते हैं जैसे ब्रह्मा बाप ने ज्ञानी और अज्ञानी आत्माओं द्वारा, ब्रह्मा बाप मतलब ब्रह्मा कुमारी के जो फाउंडिंग फादर हैं ब्रह्मा, एडम कहा जाए जिनको, तो उनके बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने जब स्थापना शुरू करी थी ब्रह्मा कुमारी की, तब उनको बहुत सहन करना पड़ा, बहुत लोगों ने आकर के गाली करी, गलत गलत चीज़ें बोली, लेकिन परमात्मा पिता ने कहा कि ब्रह्मा बाप मेरा पहला बच्चा जो है, फर्स्ट बच्चा है, उसने क्या किया है, जैसे ब्रह्मा बाप ने ज्ञानी और अज्ञानी, जिसको ज्ञान है और जिसको ज्ञान नहीं है कि सहन कैसे करना है, समय कौन सा चल रहा है, कितना समय रह गया है, कलयुग खत्म होने वाला है, ये सब कुछ ज्ञान जिसको नहीं है उसको तो फिर हर चीज़ से मोह होगा, हर चीज़ से लोभ होगा, हर चीज़ मेरी मेरी होगी उसके लिए तो। लेकिन जिसको ज्ञान है वो आस्ते आस्ते छूटता जाता है मेरेपन से। मेरा शरीर भी नहीं याद रहता उसको, मेरा घर बार, मेरा धन दौलत, मेरे बच्चे, मेरी माता पिता, मेरे रिश्तेदार, मेरा घर, मेरी कंट्री, देश, सब, सब चीज़ों से मोह छूटता जाता है ज्ञानी आत्मा को। लेकिन जो अज्ञानी होती है उसको तो सब चीज़ से मोह है। थोड़ा सा भी कुछ लेने की कोशिश करो, उससे छीनने की कोशिश करो, वो अलर्ट हो जाता है, बिल्कुल क्रोध में आता है, अहंकार में आता है। तो जिसका, जिसके अंदर मेरा मेरा मैं मैं है, उसको अहंकार क्रोध फटाफट आएगा। तो परमात्मा कहते हैं चाहे ज्ञानी हो चाहे अज्ञानी हो, आत्माओं द्वारा इंसल्ट सहन कर उसे परिवर्तन किया, इंसल्ट भी सहन करी लेकिन परिवर्तन किया उसे। तो फॉलो फादर करो, फॉलो फादर, दो फादर हो गए हमारे, एक तो supreme father आत्मा के पिता आपके और मेरे एक ही हैं, और एक हो गए ह्यूमैनिटी के फादर, जो कि एडम या ब्रह्मा कहें या आदम कहें, उनको कहा जाता है। तो वो हो गए, उनको फॉलो करने के लिए कह रहे हैं, परमपिता परमात्मा कह रहे हैं, पहले बच्चे को फॉलो करो, क्योंकि परमपिता परमात्मा तो उनका शरीर नहीं कि उनको देख पाए कि वो कैसे करते हैं, कर्म कैसे करते हैं, बोलते कैसे हैं। वो तो परमपिता परमात्मा हमें ब्रह्मा बाबा के तन के द्वारा आकर के समझाते हैं कि बच्चे ऐसे बोलो, ऐसे चलो, ऐसे सहन करो। एग्ज़ाम्पल तो बाबा कहते हैं, परिवर्तन किया तो फॉलो फादर करो, इसके लिए अपने संकल्पों में सिर्फ़ दृढ़ता को धारण करो। ये नहीं सोचो कि कहाँ तक होगा, कि कहाँ तक सहन करेंगे। इसने इतना कुछ बोल दिया मेरे बारे में, इसने इतनी इंसल्ट कर दी मेरे बारे में, इसकी हिम्मत कैसे हुई मेरे बारे में ऐसे बोलने के लिए, ये समझता क्या है, समझती क्या है। परमात्मा कहते हैं इनको फुल स्टॉप लगाओ, क्योंकि आप जब कहते हो कि कहाँ तक सहन करें, एक थप्पड़ मारा, दूसरा थप्पड़ मारा, तीसरा थप्पड़ भी मार दिया, कहाँ तक सहन करें, हमने तो सुना हुआ है कि एक खाओ, दूसरा खाओ, तीसरे में दो। तो परमात्मा कहते हैं वैसे नहीं, जो सहन करता है वो शहंशाह बनता है, परमात्मा कहते हैं। क्योंकि राजा के अंदर सहन करने की शक्ति होती है कि प्रजा के अंदर होती है सहन करने की शक्ति, किसके अंदर ज्यादा होती है, सोचिए जरा। तो परमात्मा कहते हैं ये नहीं सोचो कि कहाँ तक होगा, सिर्फ थोड़ा पहले लगता है कैसे होगा। स्टार्टिंग में लगता है कोई चिल्ला देता है, कोई कुछ गलत बोल देता है आपके बारे में, कोई आपको गलत ब्लेम लगा देता है, तो आप बोलते हो अरे कितना कैसे सहन करें, इसको कैसे सहन कर सकते हैं, ऐसी इतनी बड़ी बात बोल दी इसने। परमात्मा कहते हैं कि जब मेरापन ही नहीं है, मेरा मेरा ही नहीं है, तो फिर सहन करना आसान होता है। जहाँ मेरा मेरा है, मेरी मेरा मेरे, तो वहाँ सहन करना मुश्किल होता है। तो वो आस्ते आस्ते छूटता जाएगा देहाभिमान, तो ऑटोमेटिकली सहन करने की शक्ति कोई बड़ी बात नहीं, आपको हँसी आएगी, कोई चिल्ला रहा होगा आपके ऊपर, अंदर से आप मुस्कुरा रहे होगे क्या हो क्या गया, जैसे दिखाते हैं ना श्री कृष्ण को, सामने से वो तीर मार रहे हैं, बाण मार रहे हैं, इंसल्ट कर रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर श्री कृष्ण हंस रहे हैं, तो वो एग्जाम्पल है। तो परमात्मा कहते हैं सिर्फ थोड़ा पहले लगता है कैसे होगा, कहाँ तक सहन करेंगे, लेकिन अगर आपके लिए कोई कुछ बोलता भी है तो आप चुप रहो। तो चुप रहने के लिए कब आएगी शक्ति? जब हमें ज्ञान मिलेगा। तो सोचें क्या, अगर वो जो कह रहा है उसके ऊपर ध्यान ना दे तो फिर किस चीज पे ध्यान दें, क्या बात सोचें उस समय, उसके लिए ज्ञान लेना जरूरी है, उसके लिए चक्र का ज्ञान लेना जरूरी है, उसके लिए अपने पूर्व जन्मों का ज्ञान लेना जरूरी है, उसके लिए मैं क्या बनने वाली हूँ आत्मा, भविष्य में परमात्मा मुझे क्या बनाने वाले हैं, उसके लिए मेहनत क्या करनी है, ज्ञान लेना जरूरी है। अगर कोई एम ऑब्जेक्ट नहीं, ऑब्जेक्ट नहीं होगा आपका लाइफ में कि मेरे को अपने आप को पवित्र बनाना है क्योंकि अगला जन्म ऐसा होने वाला है, दुनिया ऐसे पलटने वाली है, बदल, बदलने वाली है, तब तक बिना एम ऑब्जेक्टिव कोई मेहनत नहीं करता। तो आप भी फिर क्यों मेहनत करेंगे कि मैं अपना क्रोध खत्म करूं। जब ये रियलाइज होता कि हाँ भाई कलयुग खत्म होने वाला है, अगला जन्म के लिए मुझे तैयारी करनी है, ये लास्ट जन्म है सब मनुष्य आत्मा को ऑलमोस्ट, तो तैयारी हो जाती है। तो एम ऑब्जेक्ट के बिना तो कोई अपने आप को चेंज करने की जरूरत भी नहीं सोचता है। तो वो ज्ञान लेना बहुत ज़रूरी है। जब आप लेंगे ज्ञान, रियलाइज करेंगे, तब आपके अंदर चेंजेस आएंगे। तो परमात्मा कहते हैं लेकिन अगर आपके लिए कोई कुछ बोलता भी है तो आप चुप रहो। चुप रहने में बेटर है। अगर आपने भी बोल दिया रिटर्न में, अगर उसने भी बोला, आपने बोला उसने, तो आग बढ़ती जाएगी। सहन कर लो तो वह भी बदल जाएगा। कैसे बदल जाएगा? उसको रियलाइज होगा। जो चुप हो जाता है और जो चिल्ला रहा होता है उसको रियलाइज होता है, हाँ यार ये तो मैंने ठीक नहीं बोला, मैंने बहुत गुस्सा से बोल दिया, अच्छा नहीं किया, ये तो मेरी बेइज्जती होगी। बेइज्जती किसकी हुई? जो चुप रहा कि जो चिल्लाया? किसके अंदर गुण दिखे और किसके अंदर अवगुण दिखे? जो चिल्ला रहा है वो उसके अंदर गुण है कि अवगुण है? आप खुद ही सोचिएगा। तो परमात्मा की नज़र में भी वो बच्चा गिर रहा है जो चिल्ला रहा है, और जो चुप रह रहा है, आजू बाजू जो देख रहे हैं, जो चिल्ला रहा है वो भी उसको कैसे दिख रहा है? जो चिल्ला रहा है आजू बाजू वालों को, उनको भी लग रहा है कि कैसा व्यक्ति है, कैसा चिल्ला रहा है ये, इतना है, इतना बड़ा हो गया है, इतना एल्डरली व्यक्ति हो गया है, या ऐसा है, इतना पढ़ा लिखा है तब भी इसको समझ नहीं है, बात करने की है इसको वो नहीं है। तो वो तो सोच रहे होंगे, आप चुपचाप हो तो आप बड़े, आप शहंशाह बन गए। तो परमात्मा कहते हैं सहन कर लो तो वह भी बदल जाएगा। उसको रियलाइज होगा कि ये तो मैंने अच्छा नहीं किया। टाइम लगेगा क्योंकि तवा ठंडा होने में टाइम लगता है। तो तवा गर्म जब होता है उसके ऊपर आप कुछ भी डालोगे, पानी डालोगे, वो क्या होगा, भाप बन करके निकल जाएगा। पानी डालोगे छिड़क करके बाहर निकलेगा वो। तो उस समय कुछ नहीं बोलना है, इसलिए चुपचाप रहना है। तो परमात्मा कहते हैं मेहनत करनी है, एक दिन में नहीं होगा। स्टार्टिंग में मुश्किल लगेगी, आपके मुंह से निकल जाएगा कुछ रिप्लाई में, फिर आस्ते आस्ते आप एक एक्सपीरियंस होगा, दो एक्सपीरियंस होंगे, तीन एक्सपीरियंस होंगे, फिर आस्ते आस्ते आप चुप होना शुरू हो जाएंगे, बिकॉज आपको रियलाइजेशन होनी शुरू हो जाएगी। ये मेहनत करनी है। तो ये मेडिटेशन से भी आती है। सिर्फ दिल शिकस्त नहीं बनो। दिल शिकस्त मतलब कि हाय कब तक सहन करें, मैं ही सहन करूं, मुझे ही सहन करना पड़ता है, मेरे को ही सब टॉन्ट करते हैं, मेरे को ही सब कंप्लेन करते हैं, मेरे को ही सब बोल के चले जाते हैं, मैं ही क्या सबका वो हूँ, क्या पंचिंग बैग हूँ। परमात्मा कहते हैं आपके ऊपर पंचिंग कर रहे हैं, इसका मतलब आपने कई जन्म पहले आपने बहुत कुछ विकर्म किए हैं, पाप किए हैं, एक राजा होकर के तभी प्रजा करके आपको क्या कर रही है, गालियां निकाल रही है कि ये ऐसे हो तुम, तुम ऐसे हो। जो गिरा हुआ होता है उसी को तो गालियां निकलती हैं, और जो सबसे ऊपर चढ़ा हुआ था वही तो सबसे ज़्यादा गिरता है नीचे। तो आप अगर पहचान लें कि आप एक ज़माने में क्या थे, तो आपको गालियां मिल रही हैं। अगर आपको कोई सुना रहा है, इसका मतलब आप सबसे ऊंचे थे, आपके साथ में कोई हिसाब किताब है, आप राजा होते हुए आपने कुछ गलत डिसीजन लिए या कुछ ऊंची पद्धति पे थे आप, आपने कुछ गलत किया उस समय, उसके लिए आपको गालियां खानी पड़ रही हैं। तो जो अभी खा लेगा वो फिर से शहंशाह बन जाएगा। तो परमात्मा ईश्वर ये बहुत गहरी, बहुत ही महीन बातें हमें सीखने के लिए कहते हैं, जो कि ब्रह्मा कुमारी में हम सीखते हैं, ताकि हमारे अंदर वो सहन शक्ति आए। आप भी ये सहन शक्ति अपने अंदर अपनाइएगा और आगे बढ़ते जाइएगा और सुखी रहिएगा, और साथ ही साथ आप सेहतमंद रहिएगा। जो सहन कर लेता है वो सेहतमंद भी रहता है, नहीं तो हार्ट की प्रॉब्लम, पता नहीं क्या क्या बीपी की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो आप खुश रहिए, सुखी रहिए। ओम शांति।